दोस्तों, यदि आपका gudhal plant पूरी तरह से हेल्दी है, मेरे इस हाइब्रिड hibiscus plant की तरह ही, जो कि ज़मीन में लगा हुआ है, आपका प्लांट भी अच्छी ग्रोथ कर रहा है, हरा भरा घना है, बट उसमें कलियां नहीं आ रही, जैसे मेरे इस hibiscus plant में कलियां भी आ रही हैं और फ्लावर ब्लूम भी हो रहे हैं, या फिर कलियां बनती हैं बट कलियां खिलने से पहले ही ड्रॉप हो जाती हैं, गिर जाती हैं। तो आपके प्लांट की ये सभी प्रॉब्लम इस video को देखने के बाद सॉल्व हो जाएंगी। आप video देखने के साथ साथ जो इन्फॉर्मेशन मैं बताऊं उसे आप ध्यान से सुन लीजिएगा, तभी आपके लिए video हेल्पफुल हो पाएगी, अदरवाइज़ नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये भी हाइब्रिड gudhal plant है जिसे मैंने गमले में लगा रखा है। इसमें दो फूल खिले हुए हैं और कलियां भी बहुत सारी बनी हुई हैं और हर दिन इसमें एक दो फूल खिलते रहते हैं। मेरा ये प्लांट पूरी तरह हेल्दी है। इसे फ्लावरिंग के लिए जो भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो सभी न्यूट्रिएंट्स इस प्लांट की रूट्स प्लांट्स में पहुंचा रही हैं। मतलब दोस्तों ये है कि मेरे ज़मीन में लगे gudhal plant और इस गमले में लगे gudhal plant का जो रूट सिस्टम है वह पूरी तरह स्ट्रॉन्ग है, हेल्दी है, किसी भी न्यूट्रिएंट्स की कोई कमी नहीं है। तो मैं इस प्लांट को क्या fertilizer देता हूँ, कितने दिनों के बाद किन ज़रूरी बातों को ध्यान में रख कर देता हूँ, सारी जानकारी आपको दूंगा। और आज फिर से मैं वही fertilizer अपने इस प्लांट को video बनाते हुए दूंगा जो मैंने आज से तीस दिन पहले दिया था। सबसे पहली बात, gudhal plant जो है समर का फ्लावर प्लांट है, बट समर का फ्लावर प्लांट होने के बावजूद भी ये प्लांट फ्लावरिंग बहुत कम करता है या करता ही नहीं। यदि गर्मी का जो तापमान है वह पैंतीस डिग्री से ज़्यादा है तो ज़्यादा गर्मी होने की वजह से भी जो है ये प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है। तो ये फ्लावरिंग करता कब है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग ये मानसून से लेकर सर्दी शुरू होने से ठीक पहले तक करता है। वो इसलिए क्योंकि मानसून सीजन में जो है तापमान 20 डिग्री से 30 डिग्री का हो जाता है और gudhal plant अधिक मात्रा में फ्लावरिंग 16 से 32 डिग्री के तापमान में ही करता है। बट जब विंटर सीजन में जो तापमान है वह 16 डिग्री से कम हो जाता है तब ये प्लांट फ्लावरिंग बंद कर देता है और फिर से जब विंटर सीजन ख़त्म होता है, तापमान 16 डिग्री से ऊपर जाता है तो gudhal plant फिर से न्यू ग्रोथ शुरू कर देता है और फिर से फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाता है, जिससे बसंत ऋतु में ये बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। और जैसे जैसे गर्मी का सीजन बढ़ते जाता है वैसे वैसे ये फ्लावरिंग कम करते जाता है और मानसून आते ही ये फ्लावरिंग फिर से शुरू कर देता है अधिक मात्रा में। अब हम अपने प्लांट को फर्टिलाइज़ करेंगे। दोस्तों मैं अपने इस गमले में लगे gudhal plant को महीने में एक बार फर्टिलाइज़ करता ही करता हूँ। वो इसलिए प्लांट कितनी भी अच्छे से फल फूल रहा हो, हरा भरा हो, घना हो, बट प्लांट हमारा ज़मीन में नहीं लगा है, वो एक गमले में लगा है। तो हमें लगातार उसकी ऐसी ही अच्छी ग्रोथ के लिए जो कि गमले में लगा है प्लांट हमारा, महीने में उसे एक बार फर्टिलाइज ज़रूर करना चाहिए ताकि उसे लगातार भोजन मिलता रहे अपनी अच्छी ग्रोथ के लिए। ये है डीएपी खाद। ये नाइट्रोजन फास्फोरस का एक बहुत ही सस्ता और अच्छा केमिकल fertilizer है। किसी भी फ्लावरिंग प्लांट के लिए जो गमले में लगे प्लांट्स को बहुत ही जल्दी नाइट्रोजन और फास्फोरस प्रोवाइड करता है। दोस्तों, डीएपी में नाइट्रोजन 18 परसेंट, फास्फोरस छियालीस परसेंट रहती है। नाइट्रोजन प्लांट की ग्रोथ बढ़ाता है, प्लांट को हरा भरा और घना करता है और फास्फोरस प्लांट के रूट सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, प्लांट्स को रोगों से बचाता है, पत्तियों और कलियों को झड़ने से रोकता है, ब्रांचेस को स्ट्रॉन्ग बनाता है, कलियों का साइज बड़ा करता है जिससे फ्लावर भी बड़े साइज में खिलते हैं। हाइब्रिड hibiscus plant एक हैवी फीडर प्लांट है, तो मैं यहाँ इसकी भूख और प्लांट के साइज़ के अकॉर्डिंग ही लगभग पंद्रह दाने डीएपी के डाल रहा हूँ। पंद्रह इसलिए क्योंकि मेरी ये जो डीएपी है ये छोटे दाने वाली है, यदि बड़े दाने वाली होती तो मैं सिर्फ सात से आठ दाने ही डालता। तो आप इस बात का खास ख्याल रखें, यदि आपने अपने प्लांट में ज़्यादा डीएपी डाल दी तो आपका प्लांट जल जाएगा, क्योंकि डीएपी एल्केलाइन नेचर की होती है और gudhal plant को एसिडिक सॉइल पसंद होती है। और यदि आपके पास डीएपी नहीं है तो आप पंद्रह दिन में एक बार वर्मी कंपोस्ट तीन से चार मुट्ठी अपने gudhal plant में गुड़ाई करके ज़रूर डालें। डीएपी खाद को आपने प्लांट की जड़ के पास बिल्कुल भी नहीं डालना है, आपने गमले के किनारे पर ही खाद को डालना है, जड़ से दूर ही डालना है। अगर जड़ के पास आपने डाली तो आपका प्लांट जल सकता है। तो दोस्तों, आप डीएपी खाद का यूज़ अपने प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए, अधिक मात्रा में कलियों के लिए बेझिझक कर सकते हैं। आप इसका यूज किसी भी फ्लावरिंग प्लांट पर कर सकते हैं। और नर्सरी वाले क्या करते हैं, वो सिर्फ एक ही खाद का यूज करते हैं, सिर्फ और सिर्फ डीएपी। वो फ्लावरिंग प्लांट के लिए भी डीएपी का यूज करते हैं और इंडोर प्लांट्स के लिए भी डीएपी का यूज करते हैं। इसके अलावा आप अपने hibiscus plant पर हर रोज़ पानी का स्प्रे करें। पानी का रोज़ स्प्रे करने से जो है प्लांट खुश रहता है और कीट पतंगों से भी बचा रहता है। और यदि आपके प्लांट में कलियां आकर गिर जाती हैं खिलने से पहले, तो आप अपने प्लांट को बनाना पील लिक्विड fertilizer दीजिए। हफ्ते में कम से कम दो बार दीजिए, कलियां खिलने लगेंगी। Thanks for watching, happy gardening.